आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल शारदीय नवरात्र शुरू होते ही दिल्ली के सीएम का आवास छोड़ देंगे। आम आदमी पार्टी के सूत्रों के हवाले से मीडिया में ये खबर आई है। अरविंद केजरीवाल के बतौर दिल्ली के सीएम छह फ्लैग स्टाफ रोड स्थित सरकारी आवास दिया गया था। अब सीएम पद से हटने के बाद उनको ये बंगला खाली करना है। दिल्ली में सीएम के लिए खास आवास नहीं है और ऐसे में सीएम बनने के बाद छह फ्लैग स्टाफ रोड का आवास अरविंद केजरीवाल को अलॉट हुआ था। अब इस बंगले में दिल्ली की सीएम बन चुकी आतिशी रहेंगी। अरविंद केजरीवाल ने बीते दिनों खुद ऐलान किया था कि वो सीएम का आवास खाली कर देंगे। बताया जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल अपनी विधानसभा सीट नई दिल्ली के इलाके में ही आवास चाहते हैं। अरविंद केजरीवाल के लिए नई दिल्ली विधानसभा सीट पर आवास तलाशा जा रहा है। सीएम बनने से पहले अरविंद केजरीवाल यूपी की गाजियाबाद ज़िले के कौशाम्बी में रहते थे। अरविंद केजरीवाल ने बीते दिनों जंतर मंतर पर सभा करते हुए ये भी कहा था कि 10 साल तक दिल्ली का सीएम रहने के बाद भी उन्होंने शहर में कोई मकान नहीं खरीदा। उन्होंने कहा था कि मैंने लोगों का प्यार और आशीर्वाद हासिल किया, जबकि लोग कहते रहे कि आप कैसे सीएम हैं कि दिल्ली में मकान तक नहीं खरीद सके। जिस सीएम आवास को अरविंद केजरीवाल छोड़ने वाले हैं, उसे लेकर भी उन पर भ्रष्टाचार का आरोप लग चुका है। सीएम आवास में महँगे पर्दे, टॉयलेट वगैरह के मामले में ये आरोप लगा है। अरविंद केजरीवाल दिल्ली में कथित शराब घोटाला मामले में जेल गए थे। बीते दिनों पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने उनकी ईडी के हाथ गिरफ्तारी मामले में जमानत दी थी, जिसके बाद सीबीआई के हाथ गिरफ्तारी मामले में जमानत मिलने के बाद अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर आए और फिर दिल्ली के सीएम पद से इस्तीफा दिया। अरविंद केजरीवाल अब विधायक और आम आदमी पार्टी के संयोजक के सबसे बड़े पद पर हैं। उन्होंने अपनी करीबी आतिशी को दिल्ली का सीएम बनवाया है। आम आदमी पार्टी ने बताया कि आप विधायकों, पार्षदों, कार्यकर्ताओं के अलावा विभिन्न सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक पृष्ठभूमि से संबंध रखने वाले आम लोग भी उनके लिए आवास की पेशकश कर रहे हैं। बयान में यह भी कहा गया कि defence colony, Pitampura, Jorbagh, Chanakyapuri, greater Kailash, Vasant Vihar और हौज खास समेत शहर के कई इलाकों से केजरीवाल के लिए आवास की पेशकश की गई। इसमें कहा गया है कि पूर्व मुख्यमंत्री ऐसे स्थान की तलाश कर रहे हैं जो सभी प्रकार की बाधाओं और विवादों से मुक्त हों। आपने केंद्र सरकार से एक राष्ट्रीय दल के प्रमुख के पद पर होने के नाते केजरीवाल को आधिकारिक आवास मुहैया कराए जाने की भी मांग की। केजरीवाल अपनी पत्नी, बच्चों और बुज़ुर्ग माता पिता के साथ रहते हैं। राजनीति में आने से पहले केजरीवाल उत्तर प्रदेश में गाजियाबाद के कौशाम्बी में रहते थे। पहली बार 2013 में दिल्ली का मुख्यमंत्री बनने के बाद वे दिल्ली के तिलक लेन में एक बंगले में रहे। वह दिल्ली के मुख्यमंत्री पद की शपथ फिर से लेने के बाद 2015 में फ्लैग स्टाफ रोड पर स्थित आवास में रहने लगे। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ। तब तक के लिए देखते रहिए live tv news. राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर राहुल गांधी के बयान पर एक बार फिर विवाद खड़ा हो गया है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा समारोह को नाच गाना बताकर विवादों में घिर गए हैं। बयान पर अयोध्या के संतों ने तीखी प्रतिक्रिया जताई तो विहिप ने भी नाराज़गी जताते हुए कहा है कि इसके लिए देश की जनता राहुल को कभी माफ़ नहीं करेगी।
भाजपा प्रवक्ता डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी ने राहुल के बयान को राम मंदिर का अपमान करार दिया। राहुल गांधी ने बीते गुरुवार को हरियाणा के असंध और बरवाला में चुनावी रैलियों के दौरान अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर टिप्पणी की थी। राहुल गांधी ने कहा, अयोध्या में हारे क्यों? आपने राम मंदिर खोला। सबसे पहले राष्ट्रपति को कहा कि आप आदिवासी हो, आप अंदर नहीं जा सकती, आपको अलाउ नहीं है। उसके बाद अमिताभ बच्चन, अडानी अंबानी को बुला लिया, किसी एक मजदूर को आने नहीं दिया। आपने बढ़ई को देखा, किसान को देखा, मजदूर को देखा, कोई नहीं था। वहां नाच गाना चल रहा था, प्रेस वाले हाय हाय कर रहे थे, पूरा हिंदुस्तान डांस कर रहा है, यही रियलिटी है आपकी। राहुल ने कहा, इसीलिए अवधेश प्रसाद इंडी गठबंधन के प्रत्याशी ने इनको यानी कि भाजपा को पटका, पूरा हिंदुस्तान देख रहा है। राहुल के बयान पर नाराजगी जताते हुए अयोध्या के साधु संतों ने कहा कि उनकी बुद्धि खराब हो गई है। आचार्य पीठ दशरथ महल बड़ा स्थान के महंत देवेंद्र प्रसादाचार्य ने कहा, राहुल को बोलने से पहले विषय की गंभीरता को सोचना चाहिए। राम मंदिर अयोध्या ही नहीं, देश की आस्था से जुड़ा है और यहाँ राजा से लेकर रंक तक आते हैं। ऐसे में इस टिप्पणी को कहीं से भी न्याय संगत नहीं कहा जा सकता। बीजेपी सांसद संबित पात्रा ने एक्स पर लिखा, सनातन विरोधी विचारों के संस्कार में पला बड़ा है। एक मंदबुद्धि बालक 500 वर्षों के लंबे संघर्ष के बाद बने राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को नाच गाने का कार्यक्रम बता रहा। यह कोटि कोटि हिंदुओं की आस्था का न सिर्फ अपमान है, अपितु यह राम मंदिर के प्रति राहुल गांधी के नफरत का प्रमाण भी है। कांग्रेस पार्टी के अनेकों नाकाम प्रयासों के बाद भी बने नव्य, भव्य और दिव्य श्री राम मंदिर के प्रति उनके इस नफरत का जवाब देश की जनता अवश्य देगी। राहुल गांधी कोटि कोटि सनातनियों के आराध्य देव प्रभु श्री राम के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम कोई नाच गाना का कार्यक्रम नहीं था। वह विश्वास को विद्यमान से जोड़ने का, नर को नारायण से जोड़ने का, लोक को आस्था से जोड़ने का, वर्तमान को अतीत से जोड़ने का और सर्व को संस्कार से जोड़ने का अद्भुत और अनमोल पल था, जिसे हिंदू जनमानस चिरकाल तक अपने पुण्य स्मृतियों में संजो कर रखेगा। राम मंदिर के मुख्य पुजारी सत्येंद्र दास ने कहा कि कांग्रेस सरकार राम के अस्तित्व को नकारती रही और ऐसे में उनके नेता तो ऐसे बोलेंगे ही, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूर्त देखी तीन तैसी। विहिप के संयुक्त महामंत्री डॉक्टर सुरेंद्र जैन ने राहुल को झूठे का सरदार बताते हुए कहा कि वह देश, समाज व संस्कृति को बदनाम करने का कोई मौका नहीं छोड़ते। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट बॉक्स में बताएं। तब तक के लिए देखते रहिए live tv news. कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने हरियाणा में विधानसभा चुनाव के प्रचार के दौरान बीजेपी पर निशाना साधते हुए अयोध्या के राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का जिक्र करते हुए कहा कि वहां नाच गाना चल रहा था। राहुल गांधी के इस बयान पर अब विवाद शुरू हो चुका है। जहां एक ओर संत समाज ने राहुल गांधी की निंदा की है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी भी कांग्रेस सांसद पर हमलावर है। अयोध्या श्री राम मंदिर के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने कहा, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तीन तैसी।
जिसकी जैसी भावना, वो वैसे ही भावना को देखता है। राहुल गांधी की नज़र में प्राण प्रतिष्ठा एक नौटंकी और नाच गाना है, लेकिन भक्तों की दृष्टि में यह उनके भगवान की प्राण प्रतिष्ठा थी। कांग्रेस शुरू से ही श्री राम का अस्तित्व नकार रही है और इसीलिए उसके नेता ऐसे ही बयान देंगे। भगवान के लिए ऐसे बयान देना ठीक नहीं है, ये उन्हीं के लिए भारी पड़ेगा। वहीं अयोध्या हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास ने राहुल गांधी की निंदा करते हुए कहा, उनकी बुद्धि खराब हो गई है। कांग्रेस हमेशा सनातन विरोधी रही है। वो तो शुरू से ही नहीं चाहती थी मंदिर बने और यही कारण है कि बार बार उसके नेता इस तरह के बयान दे रहे हैं। दूसरी तरफ़ मध्य प्रदेश के सीएम मोहन यादव ने कहा, राहुल गांधी को करोड़ों हिंदुओं का अपमान करने का अधिकार नहीं है, उन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए। वहीं बीजेपी नेता अपर्णा यादव का कहना है कि भगवान राम पूरे देश के लिए आदर्श हैं और राम मंदिर तो बनना ही था। राहुल गांधी को ऐसे बयान देने के लिए भुगतान करना होगा और उन्हें देश से माफ़ी मांगनी चाहिए। बीजेपी नेता तीर्थ सिंह रावत बोले, शायद राहुल गांधी अभी तक भारतीय संस्कृति को समझ नहीं पाए। जब वे भारतीय संस्कृति को समझ पाएँगे तो वे जानेंगे कि उस उत्सव में आम लोग शामिल थे। प्राण प्रतिष्ठा समारोह का वह दिन उत्सव का दिन था और हर कोई भगवान राम की भक्ति में डूबा हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के अंतिम चरण के मतदान की प्रचार के लिए शनिवार को जम्मू में रैली की। प्रधानमंत्री ने कहा कि एमए स्टेडियम में विजय संकल्प महारैली को संबोधित करते हुए कहा कि साल 2016 में आज ही की रात सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी। उस दिन दुनिया को बता दिया गया था कि ये नया भारत है जो घर में घुसकर मारता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, वो दौर याद कीजिए जब सीमा पार से आए दिन गोले बरसते रहते थे। उधर से गोलियाँ चलती थीं और इधर से कांग्रेस वाले सफ़ेद झंडा दिखाते थे। जब भाजपा सरकार ने गोली का जवाब गोलों से दिया तो उधर वालों के होश ठिकाने आ गए। अब आतंक के आकाओं को पता है, अगर कुछ भी हिमाकत की तो मोदी पताल से भी उन्हें खोज निकालेगा। इस दौरान प्रधानमंत्री ने कांग्रेस सहित विभिन्न राजनीतिक दलों पर सवाल उठाए। जम्मू में आयोजित इस महारैली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कांग्रेस वही पार्टी है जिसने सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगे थे। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर कांग्रेस आज भी पाकिस्तान की भाषा बोलती है। इस पूरी रिपोर्ट और राहुल गांधी के इस बयान को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट बॉक्स में बताएँ। तब तक के लिए देखते रहिए live tv news. अभी तक आपने इक्का दुक्का बुलडोजर एक्शन देखा होगा, पर बुलडोजर की परेड नहीं देखी होगी। ऐसा कर दिखाया है योगी नंबर टू हर्ष संघवी ने। 36 बुलडोजर 70 ट्रैक्टर 1500 पुलिस लगाकर एक रात एक दिन में बुलडोजर चलाकर 102 एकड़ ज़मीन पर से अवैध कब्जा हटा दिया। गुजरात में सोमनाथ मंदिर के पीछे 102 एकड़ ज़मीन पर कब्जा करके अवैध निर्माण किया गया था, जिसमें 14 मस्जिद, बीसों मजारे और रिहायशी मकान बना लिए थे।
बार बार नोटिस देने पर भी खाली नहीं कर रहे थे, पर अब सरकार ने एक दिन में ही सबको ध्वस्त कर दिया और मलबा तक नहीं छोड़ा, सबसे हटाकर साफ कर दिया है। वक्फ बोर्ड को समाप्त करने की मांग को लेकर देश भर में प्रदर्शन हो रहे हैं। संजौली में एक मस्जिद को ढाने और प्रवासियों के अनिवार्य सत्यापन की मांग को लेकर आंदोलन चला रही है। लेकिन इसी बीच गुजरात के सोमनाथ शहर में हाल ही में अब तक की सबसे बड़ी अतिक्रमण विरोधी कार्रवाई की गई, जिसमें प्रशासन ने अवैध रूप से बने कई मजहबी निर्माणों को भी ध्वस्त कर दिया। इस कार्रवाई में 36 बुलडोजर, 70 ट्रैक्टर ट्रॉली और पंद्रह सौ से अधिक पुलिसकर्मियों की तैनाती की गई थी। गिर सोमनाथ में विशेष रूप से समुद्री इलाके और पूजा स्थलों के आसपास के अवैध निर्माणों को हटाने के उद्देश्य से यह मेगा अभियान चलाया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यह विध्वंस अभियान सुबह पाँच बजे शुरू किया गया, जिसमें प्रशासन ने भारी सुरक्षा इंतजाम किए थे। पूरे क्षेत्र को पुलिस छावनी में बदल दिया गया ताकि कोई अप्रिय घटना न हो। मीडिया की एंट्री पर भी बैन लगा दिया गया था। तोड़फोड़ के लिए छत्तीस बुलडोजर और पांच हिताची मशीनों का इस्तेमाल किया गया, जबकि मलबा हटाने के लिए 50 ट्रैक्टर और 10 बड़े डंपरों को लगाया गया। इस मेगा ड्राइव के दौरान प्रशासन ने ईदगाह और मस्जिद सहित कई अवैध मजहबी स्थलों को हटाया, जिससे कुछ स्थानीय मुस्लिम समुदाय के लोग विरोध में एकत्रित हो गए। विरोध के बावजूद प्रशासन ने सख्ती से स्थिति को नियंत्रण में लिया और कार्रवाई को सफलतापूर्वक अंजाम दिया। सोशल मीडिया पर इस विध्वंस के कई वीडियो भी सामने आए हैं, जिनमें धार्मिक स्थलों को हटाते हुए देखा जा सकता है। इस अभियान की संवेदनशीलता को देखते हुए जिले के कई वरिष्ठ अधिकारी मौके पर मौजूद थे। गिर सोमनाथ, जूनागढ़ और पोरबंदर जिले से लगभग 1500 पुलिसकर्मियों को इस कार्रवाई के लिए तैनात किया गया। इनमें तीन एसपी, छह डिप्टी एसपी, 50 इंस्पेक्टर और दो एसआरपी कंपनियां भी शामिल थी। जिला collector Digvijay Singh Jadeja, range IG Nilesh Jhanjharia, SP Manohar Singh Jadeja जैसे अधिकारी भी इस महत्वपूर्ण ऑपरेशन का हिस्सा थे। विरोध प्रदर्शन के दौरान भीड़ ने हंगामा किया, लेकिन प्रशासन की तैयारी के आगे वे ज्यादा कुछ नहीं कर सके। सत्तर से अधिक लोगों को हिरासत में लिया गया, जो कि कार्रवाई में बाधा डालने की कोशिश कर रहे थे। यह विध्वंस अभियान पिछले एक महीने से तैयार किया जा रहा था। प्रशासन ने करीब एक महीने तक सर्वेक्षण किया और सभी अवैध निर्माणों की पहचान की। हाजी मंगरोलिशा पीर दरगाह, हजरत माईपुरी, सीपे सलार और मस्तनाशा बापू जैसी प्रमुख दरगाहों। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। तब तक के लिए देखते रहिए live TV news. Haryana BJP बड़ी कार्रवाई करते हुए पार्टी के आठ नेताओं को छह साल के लिए बाहर का रास्ता दिखा दिया है। ये नेता विधानसभा चुनाव में पार्टी उम्मीदवारों के खिलाफ निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ रहे थे और इन छह नेताओं में पूर्व मंत्री रणजीत चौटाला और पूर्व विधायक देवेंद्र कादियान का नाम भी शामिल है। हरियाणा विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी ने अपने बागी नेताओं पर कड़ा एक्शन लिया। बीजेपी के आधिकारिक उम्मीदवारों के खिलाफ चुनाव लड़ने को लेकर आठ बागी नेताओं को छह साल के लिए पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है। इन नेताओं में संदीप गर्ग, रणजीत चौटाला, जिले राम शर्मा, देवेंद्र काद्यान, बच्चन सिंह आर्य का नाम शामिल है। हरियाणा के प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बडौली ने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर विधानसभा चुनाव लड़ रहे पार्टी के कार्यकर्ताओं को तुरंत प्रभाव से पार्टी से छह वर्ष के लिए निष्कासित कर दिया है। बीजेपी ने जिन्हें पार्टी से निकाला है, उनमें वे नेता हैं जो लाडवा, असंध, गन्नौर, सफीदों, रानिया, महम, गुरुग्राम और हथीन से पार्टी प्रत्याशी के खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। लाडवा से संदीप गर्ग, असंध से जिले राम शर्मा, गन्नौर से देवेंद्र काद्यान, सफीदे से बच्चन सिंह आर्य, रानिया से रणजीत चौटाला, महम से राधा अहलावत, गुरुग्राम से नवीन गोयल और हथिन से केहर सिंह रावत निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। इन्हें बीजेपी ने छह वर्षों के लिए पार्टी से निकाल दिया और इन सब में रणजीत चौटाला का नाम चर्चा में है। रणजीत चौटाला कैबिनेट मंत्री रहे हैं। वे रानिया से टिकट न दिए जाने से नाराज़ थे। रणजीत चौटाला पूर्व सीएम चौधरी देवी लाल के बेटे हैं। लाडवा से सीएम नायब सिंह सैनी चुनाव लड़ रहे हैं। असंध से योगेंद्र राणा, गन्नौर से देवेंद्र कौशिक, सफीदों से रामकुमार गौतम, रानिया से शीशपाल कंबोज, महम से दीपक निवास हुड्डा, गुरुग्राम से मुकेश शर्मा और हथीन से मनोज रावत बीजेपी से चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं पूर्व मंत्री रणजीत चौटाला रानिया से 2019 में निर्दलीय जीते थे। सरकार में शामिल होने पर उनको बिजली मंत्री भी बनाया गया था। लोकसभा चुनाव से पहले वे भाजपा में शामिल हुए और हिसार से चुनाव लड़ा, लेकिन हार गए। बीजेपी और आरएसएस के सर्वे में उनकी रानिया सीट पर दावेदारी को लेकर अच्छी रिपोर्ट नहीं आई थी, जिसके बाद माना जा रहा था कि उनको टिकट नहीं मिलेगा। इसके बाद बीजेपी ने गोपाल कांडा की पार्टी हलोपा से गठबंधन करने का ऐलान किया था। तय शर्तों के मुताबिक रानिया सीट हलोपा के खाते में चली गई, लेकिन गठबंधन की बात सिरे नहीं चढ़ी, जिसके बाद पार्टी ने रणजीत के बजाय यहाँ से शीशपाल कंबोज को टिकट दिया था, जिसके बाद रणजीत ने निर्दलीय लड़ने का ऐलान कर दिया। वहीं गन्नौर से टिकट मांग रहे मन्नत ग्रुप होटल्स के चेयरमैन देवेंद्र कादियान पहले भी भाजपा से निकाले जा चुके हैं। उनकी जगह पार्टी ने देवेंद्र कौशिक को टिकट दिया है। राधा अहलावत महम से टिकट मांग रही थी। उनके पति शमशेर करखड़ा यहाँ से दो बार हार चुके हैं और इस बार पार्टी ने भारतीय कबड्डी टीम के पूर्व कप्तान दीपक हुड्डा को टिकट दे दिया, जिसके बाद राधा ने निर्दलीय लड़ने का ऐलान किया। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट बॉक्स में बताएँ। तब तक के लिए देखते रहिए live tv news.